प्रेस दे बेल आइकन ओन दे यूट्यूब आप सभी को जैन दोस्तों आप सभी का हार्दिक सोगत है इंडिया एज भारत पर आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज हम आपके लिए एक इंट्रोस्टिंग और एक बहुत ही मज़दार डिबेट ल पर चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंट्रस्टिंग वीडियो लाते रहें तो चलिए फ़ली ये वीडियो देखते हैं और अंतने इसके बारे में बात करेंगे जैहिंद जैभारत अब हाजाता है की खुडा की मर्जी के बगएर पत्ता भी नहीं हर चीज़ खुडा की मर्जी का कॉंसेप्ट कि यह का जाता है सतर माह जितना प्यार करता है खुदा तो वो कौन सी माह जो आप में फिक देगी बच्चे को नहीं बहुत बहुत अच्छा आपने स्वाल किया है देखिए इस चीज को समझी क्या समझना है इसमें इसमें यह समझना है कॉल की वज़ा से मैं आपका सवाल भूल गया रिपिट करेंगे दोबारा जहन से निकल गया यह पूछ रही थी मैं यह पूछ रही थी कि एक तो मैंने आपसे यह कहा था कि अगर सब कुछ खुदा की मर्जी से हो रहा है तो फिर इनसान को सजा किस बात की मिलेगी दिन को जेता हूं पूछ देखेंगे तकदीर दो तरह की है एक तकुदीर वो है जो अल्ला ने अपने हाथ में रखी है एक तक०ीर वो है जो अल्ला ने इनसान के सबूर्द कर दी है कि यह तेरे आमल पर मौकुफ है suppose कीजिए रोजी देना अल्ला का काम है लेकिन उस रोजी को हासिल करके उसकी रोटी बनाना निवाला तोड के खाना सालन बनाना और फिर उसको मूमे रखना चबाना पेट में ले जाना ये सब इनसान का काम है इनसान को अल्ला ने ताकत दे दिये ऐसे ही अल्ला ने इसलाम में इसलाम को नभी के जरीये से पूरे मुसल्मानों को पूरे इनसानित को बता दिया कि इसलाम ये है अगर ये करोगे तो जन्नत मिलेगी ये करोगे तो जहन्नम मिलेगी अब सवाल ये है कि जो आपने कहा कि पत्ता वगेर उसकी ताकत के नहीं हिलता बिल्कुर सही बात है ये जो मेरा हाथ है इसमें ताकत अल्ला ने दी है लेकिन अल्ला ने ताकत दे कर मुझे इजाज़त दे दी कि जब चाहे तू इसको हिला सकता है मेरी जबान है अब अगर इसको अपनी मर्जी से हिला रहूं। अब अगर इसको अपनी मर्जी से मैं गलत तरीके से हिलाता हूँ इससे गुना के काम करता हूँ तो इस पर सजा तो मिलेगी। क्योंकि बता दिया कि अच्छे काम ये है बुरे काम ये है बुरा करेगा तो इस पर सजा तो मिलेगी। अगर अल्ला की मर्जी के बगएर इन्सान कुछ करता अगर इन्सान अपनी मर्जी से कुछ करता और अल्ला इसलाम को उससे पहले न बताता तो फिर ये सवाल वाजिब था कि अल्ला ने इसलाम तो बताया नी अच्छे करने वाले काम तो बताया नी फिर ये सवाल हो सकता था क्योंकि अल्ला ने हमें नभी के जरीए से अच्छी बुरी सारी बाते बता दी और पुरान में ये भी कह दिया तामुरूना बिल्मारूफ वतनहूना निन्मुन कर तुम लोगों को अच्छे कामों का हुकम दो और खुद भी अच्छे काम करो और बुराई से रोको और खुद भी बुरे कामों से अपने आपको रोको तो ये ये जो कॉंसेट है इसलाम में अच्छे बुरी चीजों का अच्छे बुरे आमल का उस आमल को जब नभी के जरीए बता दिया गया तो नभी के जरीए बताने के बाद अब अगर कोई बुरा अमल करेगा तो सजा तो मिलेगी भाई नहीं तो मौलाना साब एक चीज़ और है यहां पे जो है वो तफरीग भी रखी गई है ना मतफर्क रखा गया है कि अगर कोई अमीर है और वो रोजा नहीं रखता तो वो किसी को खाना किला दे वो कर दे तो वो निकल जाएगा उसमें से ठीक है और इसी तरीके से अगर कोई कतल कर देता है कुछ कर देता है तो वो भी पैसा दे कर और निकला जा सकता है इसलाम से लेकिन जो विचारा घरीब है वो क्या करे वो ना तो कोई खाना खिला सकता है ना वो कोई पैसादा कर सकता है तो ये किस तरह का इंसाफ है नहीं ये कहां पढ़ लिया अपने के इसलाम में ऐसा है अमीरों के लिए ये कहां पढ़ा है होता है ना यहां पर पढ़ने की क्या बात है बिल्कुल नहीं होता है रोजे का फिदिया अगर कोई आदमी इतना बीमार है कि वो रोजा नहीं रख सकता और बीमार इतना है कि उसको आगे जिन्दगी में बचने की वो भी नहीं है आस कि मैं बच भी जाओंगा तो उसके लिए इजाज़त है चाहे वो अमीर हो चाहे गरी फिदिया दे दे, तो उसके रोजों के तरफ से वो फिदिया अदा हो जाएगा, इसमें अमीर का तो कहीं बताया है नहीं है, कि वह अमीर हो तब दे दे, गरीब हो ना दे, वह तो अमीर होगा ना, अमीर होगा तब तो अदा कर पाएगा ना, आप में यह कहा रही हो, कि पैसा वाला होगा तभी टो अदा गरीब कहुंसे जेगा वह तर्मा मुहतर्मा वह इतना बड़ा फिद्या है नहीं कि उसको अमेर या दे सकता है घर गारीब ही कि उसको ते यहीं जाता जो फ्सूबर रोच Bashar यह ऋए फिदिया दे सकता है, वो फिदिया को इतना बड़ा थोड़ी है, कि भूझ हम इस और नहीं कर सकता है। और आप निकल जो बिलकुल नहीं बिलकुल भी नहीं इसलाम में ऐसी कोई चीज है यह नहीं इसलाम ने ये इजाज़त दी है कि जिनका गतल हुआ है अगर वो माफ कर दें तो फिर जो शरीयत में उसकी सजा है गतल की वो उस पर लागू नहीं होगी अगर वो माफ कर दें उसमें पैसा इन्वाल नहीं है पैसे का जिकर नहीं है पैसा कोई इन्वाल नहीं है अगर कोई मौलवी इस तरह की बाते बताता है या कहीं से आपने कहीं पढ़ ली है तो वो गलत है विलकुल इसलाम में कतल की जो सजा है अगर जिसका जैसे मेरा सब्सक्रों मेरा बेटा कतल हो गया अगर मैं उसको माफ कर दू कि चलो भई कोई बात नहीं मेरा तो चला गया मैं दूसरे की जान क्यों अगर माफ कर सकता हूँ तो मुझे अधिकार है माफ करने का मैं माफ कर सकता हूँ ऐसा कुछ भी नहीं क्लाम में के पैसा लेके मैं उसको छोड़ दूँ मौलाना सब कई मैंने क्लिप देखे कई मौलाना के देखे पाकिस्तान से थे कुछ इंडिया से थे लुस्तान से थे वो कहतें जी नॉन मुसलिम के साथ बैठ कर जो आप खानी सकते उनकी तहवारों में नहीं जा सकते उनकी दीवी मिठाई या खाना नहीं कहा सकते इस किसम की बाते करते हैं तो क्या बाकिए ऐसा है तो मौलियों से मौहबत बहुत है वि आप से ही पूछूँगी ना कोई में जो गौराओ से पूछूँगी मौला नाओ का सवाल आभी से पूछा जाएगा ना दूसरे समझिए देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है शरीयत में मसला ये है कि आप किसी भी इनसान का जूटा भी खा सकते हैं गैर मुस्लिम का जूटा भी खा सकते हैं शर्त ये है कि उसने कोई नशे की चीज ना खाई हो या इसलाम में जिस मास को जैसे सुवर का गोश है इसलाम में हराम है अगर उसने ऐसी कोई चीज खाई है या आपका मन नहीं मानता या आपका मन नहीं मानता इसलाम ने इसकी भी रियायत रखी है कोई सामने का जूटा खा सकते हैं चाहे वो खेर मुसलिम ही क्यों नहों अब आप मुझे बताईए जो इसलाम जूटा खाने को कह रहा है वो पास बैठकर खाने को मना कैसे कर सकता है मुझे बताबाब मुलाना साब एक बात बताएं, क्या अगर मेरा मंदर जाना हो, मैं कहीं दुबाई गई हूँ, अबुदावी में मंदर बना है, या मैं भारत आती हूँ, या पाकिस्तान में कोई मंदर रहे, मैं वहाँ जाओ, मैं वहाँ दूआ पढ़ सकती हूँ, मेरी दूआ कबूल होगी ये तो आप अपने आल्ला से पूछ जिस अलला को मानती हैं, नहीं, मैं जिस अलला को मानती हूँ, मैं आपसे पूछ रही हूँ, कि अगर एज़ा मुस्लिम मैं किसी मंदर चुर्च में जाके दूआ पड़ लो, कि या मिरी दूआ सुनेगा, मुझे अपनी दूआ का पता कि अल्ला किया है कि नहीं कर सकते हैं Katie Κ alerts. यह सवाल यह सवाल कि वहां जा कर सकती हूं यह दो पर चरब हुए यह नहीं. में यह क्यों था रही है जी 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 है आरे यह तो मैं देखे मैं इस बात का तो जवाब दे सकता हूं कि वहां आप जाके पूजा यह इबादत कर सकती है यह नहीं इस बात का जवाब नहीं दे सकता हूं कि आपके दूआ कबूल होगी यह नहीं होगी वह तो आप मस्जिद में बैठ को मागें वह तो मस्जिद में वहाँ पे जाके मंदिर में या चुर्च में जाके हाजोर के दूआ पढ़ना ठीक है? नहीं, इसलाम की रूप से बिल्कुल गलत है. आप अगर जुमूरी मुल्क में होने की वज़ा से, उस मुल्क के आईन और खारून की वज़ा से, कहीं जाकर मंदिर में माता टेकना चाहती है, पूजा करना चाहती है, अबादत करना चाहती है, तो आप अज़ाद हैं, इसलाम इसकी अजाज़त नहीं देता. क्यों? क्यों नहीं देता? इसलाम इसकी इजाज़त के मैं किसी मंदिर में जाके भी दूआ पढ़ सकूँ, मैं बुदा के स्टेचु कि आके भी दूआ पढ़ सकूँ, दूआ पढ़ने में क्या हरच है? मैं बताता हूँ क्यों का जवाब? तो शिरक हो गया यह यह तो शिरक हो गया सीदा कि हम आम को भी एक मान रहे हैं पुरान यह अल्ला अगर तुम एक अल्ला को मानते हो, तो एक अल्ला को मानो, अगर नहीं मानना चाते, तो ना मानो, तुम्हारी मर्जी है, लेकिन यह नहीं चलेगा, यह नहीं चलेगा, कि तुम अल्ला को भी मानो, और दूसरे भगवान की भी पूजा करो, यह नहीं चलेगा, यह नहीं हैं वो जो हमारे मज़ार बगएर होते हैं उस पे तो नॉन मुसिम्स भी आते हैं अजिवेर शरीफ पे बहुत से हिंदू और क्रिस्टिन जाते हैं वो चादर चड़ाते हैं तो उनका वो आ सकते हैं कोई बात नहीं क्योंकि हम उनसे पैसा ले रहे हैं वहाँ पे चंदा मानता है जाए वो मुसल्मान हो या गैर मुसलिम हो अलगों नहीं नहीं इसलाम मानता नहीं नहीं चीजों को अगर मुसल्मान भी करता है उसको भी नहीं मानता वो भी हराम कर रहा है अगर मुसल्मान भी इस काम को कर रहा है कि किसी मज़ार पे जाके चादर चड़ा रहा है सच्चा कर रहा है वो भी हरम काम कर रहा है जब इसलाम मुस्लिमान के लिए नी मानता तो फिर किसी गेर मुस्लिम के लिए दूसरी बात यह Ange करते हैं, जहांसे सूरज निकलता है और जहां सूरज चीपता है जतने मुस्लिमान हैं अगर वो खालिस अल्ला पर इमान लगते हो तो अल्ला के लावा किसी की पूजा नहीं करेंगी अगर कोई पूजा करता है तो लोग करतारपूर भी जाते हैं बहुत से मुसल्मान पाकिसानी मुसल्मान करतारपूर भी जाते हैं वह जाके भी दूआ पढ़ते हैं और उसमें म रिव्दा की पूजा करेंगा वो श्रक है अभी आप फैसला करेंगे हम पूजा करने हैं दूआ पड़ रहे हैं वही बात हो गई ना आप लोग उती है कि कि आप किसी चीज़ को शिर्क कह देंगे और किसी चीज़ को कहेंगे चैंगे कि हाँ यह ठीक है कि आप जो है वह बहुत शुक्रिया और हमेशा की तरह बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके बहुत शुक्रिया थैंक यू नमस्ते दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंतक देखा होगा और हमेशा की तरह आपको काफी पसंद आयोगा और ये वीडियो आपको काफी इंटरस्टिंग लगे होगी जहां पर आपने देखा मुलाना साब तो आज बड़े अच्छे मूड में थे इवन कि उन्होंने अर्जुकाजमी से ये भी पूछ लिया कि आपको मुलाना के पास रहना बड़ा अच्छा लगता है जिसका अर्जुकाजमी ने बड़ी विवाकी और मजएदाय तरही के से का कि नहीं मैं तो मुला पाता ही मंदिर की कि आर्जुकाजमी ने ये का कि क्या मैं मंदिर जाके दुआ कर सकते हूं तब मुलाना जी ने अपना असल चेहरा दिखाया और सक्त मना कर दिया वेल वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो से लाइक और शेयर जरू कर दें और इस वीडियो के बार झाल